हेलो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं इस वीडियो में जो हमारा है वाला अक्षर रह गया था, यानी English में है के लिए कौन से लेटर्स बनते हैं। जैसे यहाँ पर हम हा लिखें और इसके साथ अगर हम आ का डंडा और बना दें तब भी हम इसको हा बोलेंगे। तो यहाँ पर है के लिए और हा के लिए जो आवाज़ यानी जो लेटर्स बनते हैं English में वो एच एच बनते हैं और एच के साथ हम ए और बनाएंगे हा, और यहाँ पर भी एच ए ह। अगर हम है के साथ में छोटी ई की मात्रा बनाएं तो यहाँ पर हम एच और आई लिखेंगे। अगर हम है के साथ बड़ी ई की मात्रा बना दें तो हम यहाँ पर एच के साथ डबल ई लिखेंगे। ओके, कोई भी वर्ड आप आसानी से English में लिख सकते हैं या किसी का नाम भी। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि English में नाम कैसे लिखे जाते हैं। अगर कोई हिंदी नाम हो और उसको English में कैसे लिखते हैं तो उसको भी बताएंगे। तो यहाँ पर है के नीचे अगर छोटे ऊ की मात्रा आ जाए तो एच और यू, अगर है के नीचे बड़े ऊ की मात्रा लग जाए हु, तो इसके लिए हम एच और डबल ओ का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से अगर हम है पर ए की मात्रा लगा दें तो एच और ई, और अगर है पर हम ए की मात्रा लगा दें तो ये हो जाएगा हमारा एच ए आई। ओके, अगर हम है पर है के साथ में ओ की मात्रा लगाएं तो ये हो जाएगा हमारा एच ओ, और है के लिए है के साथ में अगर हम ओ की मात्रा लगाएं तो ये हो जाएगा हमारा एच ए you. Okay, ऐसे ही एक अक्षर है हिंदी का छह क्षत्रिय, तो इसके लिए देखिए यहाँ पर ये शा हो गया और ये शा हो गया, ये भी जैसे हम बोलते हैं रक्षा, इस तरीके से। तो इसके लिए हम के एस एच ए ये वाला मतलब ये लेटर्स हम यूज़ करेंगे, के एस एच ए। ऐसे ही अगर हम इस पर छोटी ई की मात्रा लगा दें तो इसके लिए हम के एस एच आई, और अगर हम इस पर बड़ी ई की मात्रा बनाएं तो ये के एस एच आई, सॉरी बड़ी ई मतलब डबल ई लगा देंगे इसके साथ में, के एस एच डबल ई। और अगर हम छः के नीचे छोटे ऊ की मात्रा लगाएं तो के एस एच और यू, और अगर हम छः के नीचे बड़े ऊ की मात्रा बनाएं तो ये हो जाएगा हमारा के एस एच और डबल ओ। ओके, ऐसे ही अगर हम छः के ऊपर ए की मात्रा लगाएं तो के एस एच ई, और अगर हम दो मात्रा लगाएं ए की तो ये हो जाएगा हमारा के एस एच ए आई। ओके, ऐसे ही अगर हम छः के साथ में ओ की मात्रा बनाएं तो ये हो जाएगा हमारा के एस एच ओ, और अगर हम छः के साथ में औ की मात्रा बनाएं तो ये हो जाएगा हमारा के एस एच ए और यू। इस तरीके से फ्रेंड्स हम ये छा वाला मतलब छोटी की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा या छोटे ऊ की मात्रा, इस तरीके से हम ये इनको English में लिखेंगे। ऐसे ही एक लेटर है ज्ञ ज्ञानी, तो इसके लिए हम जी वाई ए का यूज़ करते हैं। ज्ञ ज्ञानी, इसी तरीके से हम ज्ञा जी वाई ए। ऐसे ही अगर हम छोटी ई की मात्रा इसके साथ बना देंगे तो ये हो जाएगा हमारा जी वाई और आई। और अगर हम गे पर बड़ी ई की मात्रा बनाएंगे तो जी वाई डबल ई। इसी तरीके से हम जब गे के नीचे छोटी ऊ की मात्रा बनाएंगे तो हम इसमें जी वाई और यू इस तरीके से। और अगर हम गे के नीचे बड़े ऊ के मात्रा बनाएंगे तो जी वाई डबल ओ। ऐसे ही अगर हम गे के ऊपर ए की मात्रा लगाएंगे तो जी वाई ई, और अगर हम गे के ऊपर ए की मात्रा लगाएंगे तो जी वाई और ए आई। अगर हम गे के साथ में ओ की मात्रा लगा देंगे तो जी वाई ओ, और अगर हम गे के साथ में औ की मात्रा लगाएंगे तो जी वाई ए यू। इस तरीके से फ्रेंड्स ये हमारे सारे हिंदी के लेटर्स पूरे हो चुके हैं। आपको हमने इस वीडियो में और पिछले वीडियोस में भी ये बताया है कि कौन से अक्षर के लिए English में कौन-कौन से लेटर्स बनाते हैं। ओके, वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। Thanks for watching.